नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ हो रही हिंसा तथा महिलाओं व बच्चों पर हो रहे अत्याचार, मंदिरों पर हो रहे हमलों के विरोध लगातार आक्रोश में बदल रहा है। देश के तमाम जगहों पर इसके विरोध में आक्रोश दिखाते हुए पैदल मार्च निकाले जा रहे हैं। इसी कड़ी में राजधानी लखनऊ में जानकीपुरम जागरूक नागरिक मंच द्वारा पैदल मार्च निकालते हुए अपना विरोध जताया गया। इस पैदल मार्च के दौरान लोगों द्वारा बांग्लादेश मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। इस मौके पर बोलते हुए लोगों ने इस महत्वपूर्ण मसले पर केंद्र सरकार से बड़ी कार्यवाही की मांग करते हुए लखनऊ में भी अवैध रूप से रह रहे बांग्लादेशियों को बाहर निकालने की बात कही गई। इस दौरान लोगों द्वारा CNEWS BHARAT पर बोलते हुए बांग्लादेश में हो रही घटनाओं पर अपना रोष व्यक्त किया।
के निवासी और जानकीपुरम विस्तार के या जानकीपुरम के जागरूक मंच के जितने भी सदस्य हैं, सब लोग बहुत जो है आक्रोश में हैं। यह देख करके कि बांग्लादेश में जो हम लोग के साथ अत्याचार, हिंदू भाइयों के साथ जो अत्याचार हो रहा है, यह बहुत ही जो है हम लोग को जो उद्वेलित कर रहा है। कृपया सरकार से निवेदन है कि इस पर कड़े से कड़े कदम उठाएं और हम लोग के आक्रोश को तुरंत जो है शांत करें। धन्यवाद।
मैं बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार की घोर निंदा करता हूँ। आज वहाँ के वीडियो देख देख कर हर हिंदुस्तानी का खून खौल रहा है। मैं भारत सरकार से और प्रदेश सरकार से अपील करता हूँ कि जो भी हमारे हिंदू भाई बहन वहाँ फंसे हुए हैं, उनकी तत्काल व्यवस्था भारत में करने की कृपा करें और जो भी बांग्लादेशी रोहिंग्या हमारे आस पड़ोस में रह रहे हैं, उनको खदेड़ कर बाहर किया जाए भारत से, उनको यहाँ रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम हिंदुओं को एकत्रित होना है, हम हिंदुओं को एकत्र होकर के इसका जवाब देना है। कुछ विदेशी ताकतें यहाँ पर डराने धमकाने काम कर रही हैं कि बांग्लादेश में जो हो रहा है वो भारत में भी हो सकता है। हम ऐसा कतई बर्दाश्त नहीं करने वाले हैं, हम ऐसा कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। जय।
आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं और बहुत ही शालीनता के साथ एक ज्ञापन हम दे रहे हैं, मीडिया के माध्यम से दे रहे हैं। अभी यहाँ पर जो, अ, हमारे जो एसओ साहब हैं वो भी आ रहे हैं और इस ज्ञापन में हम उम्मीद कर रहे हैं कि ये जो हमारी जो मांगे हैं वो उसको माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री तक भेजा जाए, जिसमें हमारी तीन मांगे हैं। पहली मांग है कि बांग्लादेश में जो हो रहा है उसके लिए तुरंत कार्यवाही की जाए, जिससे हमारे जो हिंदू भाई हैं उनकी जान माल की रक्षा हो सके। दूसरी जो हमारी मांग है, ये केवल बांग्लादेश में नहीं, यहाँ भी तैयारी हो रही है। आप लखनऊ और ख़ास करके जानकीपुरम एरिया में बहुत सारी अवैध बस्तियां हैं जो यहाँ पर बस गई हैं, उनको चिन्हित किया जाए और इन बांग्लादेशियों को यहाँ से बाहर किया जाए। तीसरी जो हमारी मांग है वो ये है कि लखनऊ नगर निगम ने यहाँ पर बांग्लादेशियों को कूड़ा उठाने के लिए सारी गाड़ियों में जो है उनको लगा दिया है, वो घर घर जा रहे हैं। अभी यहाँ एक घटना घटित हुई है सहारा स्टेट के अंदर, जिसमें दारू पी करके एक आदमी एक लेडीज़ के घर में घुस गया ऊपर। वो अकेली लेडी थी, उसने ग्रुप में भी अपनी बात रखी है। ऐसे तत्वों को तुरंत लखनऊ नगर निगम यहाँ से निष्कासित करे और जो भारत के जो नागरिक हैं उनको ये जिम्मेदारी दें कि घर घर जा कर के कूड़ा इकट्ठा करें। ये हमारी अभी तीन मांगे हैं, लेकिन जिस तरह से लोगों के अंदर आ, अंदर जो जिस तरह उद्वेलित हैं लोग, उसको भारत सरकार आगे आकर के हमारी जो जो संवेदना है, जो हमारी जो हम उद्वेलित हैं, उसके खिलाफ तुरंत कार्यवाही करे।
आज इस मंच के ऊपर खड़े होकर हम सब लोग आह्वान करना चाहते हैं। हम सभी लोगों की एक आकांक्षा है कि जो बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ अत्याचार हो रहा है, उस उनके लिए हमारे बॉर्डर के दरवाजे खोल दिए जाएं और उनको भारत में आने की अनुमति दी जाए। इसके लिए भारत सरकार आर्मी से और बीएसएफ से बात करे। हमारी दूसरी मांग है कि जिस तरह से बांग्लादेश में हिंदुओं का उत्पीड़न हो रहा है, उन हिंदुओं की सुरक्षा के लिए विदेश मंत्री के स्तर पर और बहुत सख्त स्तर पर बांग्लादेश से बातचीत की जाए और हिंदुओं की जान और माल और उनकी आबरू की रक्षा की जाए। तीसरी हमारी मांग है कि यदि वो छः करोड़ बांग्लादेशी भारत में बिना परमिशन के रह सकते हैं, तो क्या हम एक करोड़ हिंदुओं को पाल नहीं सकते हैं? हम सभी ये मांग करते हैं और ये हम विश्वास दिलाते हैं कि यदि वो लोग भारत में आते हैं तो उनको हम पालेंगे, उनको अपने पैरों पर खड़ा करेंगे। और दुनिया में कहीं पर भी हिंदू है तो उसके लिए भारत एक नेचुरल देश है, एक प्राकृतिक रूप से एक ही देश विश्व में है जो भारत है। तो जो भी व्यक्ति हिंदू है भारत में आना चाहता है, हम भारत सरकार से मांग करते हैं कि उन सभी लोगों को भारत की नागरिकता दी जाए और सारे नागरिकों के जो अधिकार हैं वो उनको दिए जाए। पांडे जी।
मैं सबसे पहले आज ये जानकीपुरम विचार मंच के संयोजक के रूप में I S Mishra साहब और सारा स्टेट के सारे निवासियों की ओर से एक ज्ञापन शासन के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री जी को प्रेषित कर रहा हूं, जिसमें मांग की गई है कि आज बांग्लादेश में जो घटित हो रहा है उसकी छींटें हमारे देश में भी दिखाई पड़ रही हैं। कुछ राजनीतिक दल ऐसे ऐसे बातें रख रहे हैं कि चारों तरफ से हम लोगों के ऊपर खतरा मंडरा रहा है। आज हिंदू जितना सहिष्णु है वो अपने को डरा हुआ महसूस कर रहा है जो घटनाएं हो रही हैं। हम केंद्र सरकार से और अपने प्रदेश के मुख्यमंत्री से मांग कर रहे हैं कि जितना भी वहाँ पे अत्याचार हो रहा है उसको अविलंब रोका जाए और यहाँ पे भी हम लोगों के आसपास भी जो इस तरह के खतरे हैं, जो इस तरह की अवैध बस्तियाँ बस्ती चली जा रही हैं, उस पर तत्काल फौरी कार्रवाई करें और हम सबको सुरक्षित रखते हुए आज जिस तरह से वहाँ पे बाइकाट हो रहा है, हिंदुओं के व्यवसाय पे असर पड़ रहा है, महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है, इसकी जितनी भी निंदा की जाए वो कम है। हम सब आज अपनी एकजुटता इसीलिए दिखा रहे हैं कि ये ना समझे कि ये हिंदू चुप है। हिंदू जिस दिन जाग जाएगा पूरे विश्व का विश्व गुरु बन जाएगा। मैं आप सबसे आह्वान करना चाहता हूं कि आने वाली 15 अगस्त को हर घर में झंडा और अपने घर में डंडा जरूर रखिए, ताकि किसी भी खतरे से आप अपने को सचेत रख सकें। धन्यवाद।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.